Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number twenty. The trunk of a tree is cylindrical and its circumference is 176 centimetre. If the length of the trunk is 3 metre, find the volume of the timber that can be obtained from the trunk. तो पहले समझते हैं कि what is trunk, what is trunk of a tree. तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए मैं एक आपको लाया हूँ यहाँ पर एक इमेज, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पर ये जो यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के और पूरा ये जो है ना, इसको बोलते हैं ट्रंक। यहाँ पर ट्रंक में दिख रहा होगा आपको, ये जो है ट्रंक है आपका, और ट्रंक जो है यहाँ से लेकर के और यहाँ तक है, मतलब जहाँ तक ये सीधा होता है ऐसे मेन जो ये होता है उसे बोलते हैं ट्रंक, ठीक है। तो एक ट्री का ट्रंक कहने का मतलब कि यही है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो इसका जो circumference होता है वो यही होगा, जो यहाँ से लेकर के ये ऐसे होगा circumference, और ऐसे लेकर के ये पूरा हम बना सकते हैं cylindrical. तो यहाँ से हम ले सकते हैं ये सिलेंडर के शेप का, यहाँ से यहाँ तक पूरा फाइनल यहाँ तक, ओके। और ये इसी को जो है इसी इसी ट्रंक की बात कर रहा है। तो ये cylindrical है कि नहीं? बिल्कुल है cylindrical. तो इसी सिलेंडर को दे दिया है क्वेश्चन में और बोल रहा है कि इसका निकालिए कि इसमें कितना टिम्बर होगा। इसमें जो है जितना मतलब इस ट्रंक में टिम्बर होगा उसको बताइए कितना मतलब होगा, उसका वॉल्यूम बताना है मतलब। तो टिम्बर का वॉल्यूम निकालने का मतलब कि इस सिलेंडर का वॉल्यूम निकालना है कि नहीं। तो सिलेंडर का लेंथ दे दिया है, ये दे दिया है थ्री मीटर क्वेश्चन में ही, ओके। और ये जो circumference है वो दे दिया है। तो circumference से हम रेडियस निकालेंगे और रेडियस जब निकालेंगे और हाइट तो दिया ही है, ये three metre, length of the trunk जो थ्री मीटर दिया हुआ है वही हाइट है, और जो रेडियस है वो निकल जाएगा circumference ऑफ द बेस से या circumference ऑफ दिस जो दिया हुआ है वहाँ पे। चलिए पहले फाइंड करते हैं यहाँ पर सॉल्यूशन। तो यहाँ पर बोला है the trunk of a tree is cylindrical and its circumference is 176 centimetre. तो circumference दे दिया है, तो सिंस यहाँ लिख देंगे circumference, circumference of a of a trunk of sorry of the trunk रहेगा, of the trunk of a tree, of a tree इसको दिया हुआ है 176 सेंटीमीटर। ये देखिए सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो यूनिट को ध्यान में रखते हुए सॉल्व करना है आपको। तो 176 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो circumference हम जानते हैं टू पाई आर होता है, टू पाई आर इक्वल हो जाएगा 176 सेंटीमीटर। यहाँ से हम रेडियस निकालेंगे, यहाँ से हो जाएगा टू इंटू पाई की वैल्यू है twenty two by seven into R is equal to one hundred seventy six centimetre. तो यहाँ से निकलेगा आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, पूरा ये ट्रांसपोज कर देंगे, तो ट्रांसपोज करने के लिए मिलेगा आपको one seventy six multiplied by seven divided by two into twenty two, two into twenty two. अब यहाँ पर कैंसिल आउट करते हैं तो टू वन जा टू और यहाँ पर हो जाएगा तो टू एट जा सिक्सटीन, एंड टू एट जा सिक्सटीन, ट्वेंटी टू से घटा दीजिए, ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू फोर जा एटी एट होता है, तो फोर सेवन जा कितना हो जाएगा twenty eight, twenty eight centimetre हो गया रेडियस, ठीक है। तो हमने रेडियस फाइंड कर लिया और हाइट इसमें दिया हुआ है, हाइट है मतलब length of the trunk is three metre, तो यही हाइट है आपका। तो हाइट ऑफ द ट्रंक लिख सकते हैं यहाँ पर कि height of the trunk is equal to length of length of the trunk, और जो ट्रंक का लेंथ है वो दे दिया है थ्री मीटर, इसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे और ये मिल जाएगा आपको थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर। ओके, अब यहाँ पे निकालना है आपको volume, volume of the timber, volume of the मतलब कि उस ट्रंक में कितना लकड़ी है, कितना मतलब उसमें वुड है, वो बताना है आपको, ठीक है। जो ट्रंक से ऑब्टेन हो सकता है तो वो उतना ही होगा जितना उसका वॉल्यूम होगा। तो वॉल्यूम होता है सिलेंडर का, हम जानते हैं pi R square H, pi की वैल्यू हो गई twenty by seven divide by R की वैल्यू यहाँ पर दिया हुआ हम निकाल लिया हम यहाँ पर ट्वेंटी एट, तो twenty eight into twenty eight हो जाएगा क्योंकि आर स्क्वायर यहाँ पर है तो दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, इंटू एच की वैल्यू यहाँ पर पता है हमें है थ्री हंड्रेड, सेवन वन जा सेवन है और यहाँ पे सेवन फोर जा ट्वेंटी एट हो जाएगा। मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर से हम करेंगे फोर टू जा एट, फोर टू जा एट यहाँ पर, ठीक है, इंटू ट्वेंटी एट थ्री जा तो थ्री एट जा होता है ट्वेंटी फोर और टू बचा थ्री टू जा six and two eight eighty four hundred, ठीक है। अब यहाँ मल्टीप्लाई करना है तो एटी एट में मल्टीप्लाई करना है एटी फोर से, तो एट फोर जा थर्टी टू का टू थ्री करिए ओवर एंड एट एट जा सिक्सटी फोर एंड एट फोर जा thirty two, sixty four and thirty two, sixty six, ninety six, ninety six and three, ninety six and three कितना हो जाएगा नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन का nine, nine carry over, eight eight जा sixty four, sixty four and nine तो सेवेंटी थ्री, तो आपका ये मल्टीप्लाई करने पे आ जाएगा इतना, मतलब कि आएगा seventy three nine two double zero क्या हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। तो ये तो निकला सेंटीमीटर क्यूब में ना, आपको यहाँ पर निकाल सकते हैं मीटर क्यूब में भी। ओके, तो यहाँ पर जो है सेंटीमीटर क्यूब में दे दिया, तो यहाँ पर अब इसको हमें मीटर क्यूब में चेंज करना होगा, तो छोटा हो जाएगा थोड़ा सा, तो कर देते हैं इसको seven seven three nine two double zero. यहाँ देखिए सेंटीमीटर को कन्वर्ट करते हैं तो वन सेंटीमीटर को यदि मीटर में कन्वर्ट करना होगा तो मिलेगा आपको one upon one hundred metre, right. और यहाँ पर यदि हम लिख देंगे सेंटीमीटर जगह पे वन अपान हंड्रेड, तो वन अपान हंड्रेड मीटर का क्या हो जाएगा क्यूब।
तो हमारा आ जाएगा कितना, seven three nine two double zero multiplied by यहाँ हो जाएगा one upon one two three four five six metre cube. अब यहाँ यदि इसे डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे चार जीरो जब बचा हुआ है तो यहाँ पर चार बार इधर जाएगा, सॉरी चार बार जाएगा तो एक बार दो तीन चार, मतलब यहाँ डेसिमल आ जाएगा, मतलब ये पूरा कन्वर्ट होकर हो जाएगा zero point seven three nine two metre cube. यही आपका आंसर होगा। लेकिन यहाँ पे फोर डेसिमल प्लेस पर आ गया है ये डेसिमल, तो हमें दो प्लेस डेसिमल तक लाना होगा, ठीक है। तो इसको राउंडिंग ऑफ करना पड़ेगा और राउंडिंग ऑफ करने के लिए हमें क्या करना होगा, देखिए जिस जितने प्लेस तक इसको राउंडिंग ऑफ करना है, जैसे मान लीजिए सेवेंटी थ्री तक करना है तो सेवेंटी थ्री के मतलब थ्री के थ्री के आगे देखिए, थ्री के राइट साइड में कि कौन सा नंबर है, यहाँ पर नाइन है, तो नाइन जो है फाइव से बड़ा है, राइट। नाइन यदि फाइव से बड़ा है तो इसके पहले वाले नंबर को, मतलब इसके पहले वाले नंबर को मतलब थ्री को हम प्लस वन कर देंगे और ये दोनों को हम हटा देंगे जो थ्री के आगे वाले जो नंबर्स हैं, मतलब कि फाइनली हम लिख सकते हैं यहाँ पर zero point seven four metre cube, ये मतलब कि राउंडिंग करने के बाद इतना मिलेगा। यही हो गया आपका आंसर। ओके, मतलब ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। एग्जैक्ट वैल्यू तो यहाँ पे ऊपर वाले निकला है, यही है आपका। ओके, तो आप यदि ऊपर तक छोड़ देते हैं तब भी सही है, लेकिन आपको दो डेसिमल प्लेस तक यदि पूछा रहेगा या फिर नहीं पूछा है तब भी आपको राउंडिंग ऑफ कर देना चाहिए दो डेसिमल प्लेस तक, क्योंकि दो डेसिमल प्लेस के आगे जो है कुछ पूछता नहीं है। Okay, thank you so much for watching, bye.